नमस्कार, आप देख रहे हैं आपकी बार किसकी सरकार और maharashtra चुनाव के नतीजे आने में 24 घंटे से भी कम का वक्त बचा है और ऐसे में तमाम EXIT POLLS जो हैं वो maharashtra में Mahayuti सरकार बनाने का अनुमान लगा रहे हैं। लेकिन, लेकिन एक्सिस माई इंडिया के EXIT POLL में maharashtra में Mahayuti को 178 से 200 सीटें यानी कि बम्पर लैंडस्लाइड विक्ट्री की संभावना जताई गई है। और अगर ऐसा हुआ तो निश्चित तौर पर ये नतीजे चौंकाने वाले होंगे, क्योंकि जिस तरह के नतीजे लोकसभा में आए थे उसके बाद कहा जा रहा था कांटे की टक्कर है, Mahayuti को कुछ लोग एडवांटेज दे रहे थे, लेकिन ये लैंडस्लाइड विक्ट्री इसके पीछे के कारण क्या रहे यही हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। इस EXIT POLL में महाविकास अघाड़ी को किस तरह से 82 से 102 सीटें मिलने की संभावना यहां पर जताई गई है, ये मैं आपके सामने रख रही हूं। यहां पर देखिए कि कुल 288 सीटों में से बहुमत का आंकड़ा 145 है, लेकिन यहां पर Mahayuti को एक्सिस माई इंडिया का EXIT POLL 178 से 200 सीटें दे रहा है। इसका मतलब विदर्भ हो या फिर उत्तरी maharashtra हो या फिर हम पश्चिमी maharashtra की बात कर लें, मराठवाड़ा रीजन की बात कर लें, जो एक चुनौती बना हुआ था, वहां पर भी बीजेपी, शिवसेना, शिंदे गुट ने अच्छा प्रदर्शन किया है। एमवीए की बात करें तो 82 से 120 पर रह जाएगी एमवीए। तो यहां पर यह देखना होगा कि ये क्यों हुआ, कैसे हुआ और अन्य के खाते में 6 से 12, यानी कि कौन सबसे आखिरी नंबर पर रहने वाला है, क्या कुछ होने वाला है और 178 से 200 सीटों में कितना योगदान अजीत पवार का होने वाला है, कितना योगदान शिंदे का होने वाला है, ये देखना भी दिलचस्प रहेगा। ओवरऑल हम आपको यहां पर दिखा दें कि क्या कुछ कहा जा रहा है। Mahayuti में बीजेपी को पहले कहा जा रहा था बीजेपी को 90 सीटें जो है, जो तमाम लोग कह रहे थे 90-100 के बीच में मिलेंगी, लेकिन यहां पर एक्सिस माई इंडिया का EXIT POLL बीजेपी को 98 से 107 सीटें दे रहा है। 98 से 107 सीटें, शिवसेना को 53 से 58, यानी कि इससे तो क्लियर कट है कि शिवसेना शिंदे जो है वही असली शिवसेना है, इस पर मोहर लग जाती है अगर एक्सिस माई इंडिया का EXIT POLL एग्जैक्ट पोल के अंदर कन्वर्ट होता है। एनसीपी के खाते में 25 से 30 सीटें यहां पर जाती हुई दिख रही हैं, यानी कि चाचा और भतीजे में यहां पर मुकाबला कांटे का दिख रहा है। अजीत पवार जो लोकसभा चुनाव में शून्य पर आकर सिमट गए थे, सबसे कमजोर कड़ी थे, यहां पर स्थिति ऐसी नहीं है। और सहयोगी दल 2 से 5। कांग्रेस, कांग्रेस जो सबसे बड़ी पार्टी थी वो 28 से 36 सीटों पर भी सिमट सकती है। Mahayuti को 48% वोट मिलेंगे और यहां पर एमवीए को 37% वोट, तो इतना बड़ा वोट परसेंटेज में अगर ये अंतर आता है तो यकीनन इस लैंडस्लाइड विक्ट्री के लिए ये वोट परसेंटेज का अंतर जो है वो बहुत बड़ा रोल निभा रहा है। यहां पर वीबीए को 3% और अन्य के खाते में 12% वोट जाते हुए दिख रहे हैं। लेकिन सवाल यही है कि भाई अभी तक के जितने भी EXIT POLL आए हैं तो वहां पर अभी तक इस तरह की लैंडस्लाइड विक्ट्री जो है प्रेडिक्ट नहीं की गई है। तो अब जरा ये देखिए कि शिवसेना को 35, शिवसेना यूबीटी को 16 और अन्य के खाते में 2, 53 सीट, यानी 53 सीटों पर आमने सामने की लड़ाई थी। कहा जा रहा था भाई कौन है कौन है असली शिवसेना? तो तिरपन सीटों पर शिवसेना शिंदे और शिवसेना यूबीटी आमने सामने थी, तो क्लियर कट है वहां पर शिवसेना शिंदे पर मोहर लगाई है शिवसैनिकों ने, उनके काडर ने। शिवसेना का वोट परसेंटेज जो है वो अट्ठावन फीसदी है और उद्धव सेना यानी कि जो शिवसेना का जो धड़ा उद्धव बाला साहब ठाकरे के खाते में छत्तीस फीसदी है। तो आप जरा देखिए कि यहां पर वोट परसेंटेज में भी क्लियर कट हो गया है कि भाई निशान जो है इलेक्शन कमीशन नहीं, लोगों ने दिया है। अब जरा आपको रीजन वाइज समझा देते हैं और उसमें हमारी मदद जो है वो सचिन चौधरी भी हमारे पॉलिटिकल एडिटर आए हैं मुंबई से, खासतौर से वो हमारी मदद यहां पर करने वाले हैं। उत्तर maharashtra की बात करें, अक्कलकुवा, शहादा, नंदुरबार, नावापुर, सकरी, धुले ग्रामीण, धुले शहरी, सिंदखेड़ा, सिरपुर, चोपड़ा, रावेर, भुसावल, जलगांव ग्रामीण, शहरी, अमलेर, नांदगांव, मलकापुर, मुक्तई, जामनेर, बागलान, डिंडोरी, नासिक पूर्व, नासिक सेंट्रल, नासिक पश्चिम, देवलाली, ये तमाम सीटें आती हैं। और उत्तर maharashtra में लोकसभा की अगर हम बात करें सचिन, तो लोकसभा में तो कम से कम ऐसा नहीं लग रहा था कि यहां पर अच्छा प्रदर्शन बीजेपी करेगी, गढ़ माना जाता था, लेकिन डाउनफॉल हमने देखा था। तो आपको क्या लगता है इनमें से कौन सी सीटें हैं जो बीजेपी श्योर शॉट निकाल सकती है?
जी बिल्कुल, लोकसभा में हमने देखा कि सिर्फ दो सीटें जो है वो बचा पाई थी बीजेपी, वो भी सिर्फ जलगांव जिले की सीटें थी, रावेर और जलगांव की सीटें थी जिसमें एकनाथ खड़से की बहू जीती थी।
रावेर और जलगांव की।
तो मैं आपको बता दूं कि ये देखिए, ये जो जामनेर की जो सीट, हाँ जी देखिए, ये अक्कलकुआ सीट जो है इसमें काफी ये पहला ही चुनाव क्षेत्र आता है और उसमें दो बागी खड़े हैं दोनों दलों से।
चलिए नंदुरबार की बात कर लूं मैं, आदिवासी बहुल इलाका है
पद्माकर वलवी जो आए थे, पहले कांग्रेस के थे, वहां मंत्री भी थे, लेकिन वो इंडिपेंडेंट खड़े हैं और हिना गावित वो भी वहां पर इंडिपेंडेंट खड़ी है।
जी, पिछली बार हार गई थी।
हाँ, पिछली बार वो लोकसभा चुनाव हार गई थी, तो उसके बाद वो निर्दलीय वहां पर खड़ी, तो इसके कारण वो सीट काफी फंसी हुई है।
हाँ हाँ हाँ
लेकिन एडवांटेज जो है वो कहीं ना कहीं वहां पर कांग्रेस को दिखाई दे रहा है उस सीट पर।
अच्छा, ठीक है।
दूसरी बात अगर हम करें तो नंदुरबार सीट पर यहाँ पर बीजेपी को एडवांटेज मिलता दिखाई दे रहा है, क्योंकि विजय कुमार गावित काफी नामचीन चेहरा है वहां पर।
नंदुरबार, ठीक है, ठीक है। धुले शहरी,
धुले शहर, सिटी शहर, वहां पर अनिल गोटे खड़े हुए हैं और उनके सामने बीजेपी की सीट है, लेकिन एडवांटेज जो है वो बीजेपी को यहाँ पर कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा है।
चलिए ये सीट वाइज मैं आपका प्रेडिक्शन जानूंगी, लेकिन प्रदीप जी इस वक्त,
इसके अलावा जामनेर वाली जो सीट है, इस बार जरंगे पाटिल ने यहां से गिरीश महाजन जो उनको ऐलान किया था, चैलेंज दिया था कि इनको हराना है, और वहां पर शरद पवार ने जो बीजेपी में थे गिरीश महाजन के साथ, उनको उनका ही कैंडिडेट जो है, उनका जो कार्यकर्ता था वो जेडपी का वो अध्यक्ष था, उनको अपनी पार्टी में लिया शरद पवार ने, उनके खिलाफ खड़ा किया।
और उन्होंने तो ऐलान कर दिया था कि हराना है, ठीक है जी
मराठा वर्सेस ओबीसी की वहां पर लड़ाई हुई, लेकिन एडवांटेज जो है वो बीजेपी को मिलता दिखाई दे रहा है।
जी बीजेपी को है। चलिए, तो ये तो हम उत्तर maharashtra की सीट समझ रहे थे, लेकिन हमारे साथ इस वक्त Pradeep Gupta ji, chairman Axis My India के जुड़ चुके हैं। प्रदीप जी, आप हमेशा डेयरिंग के लिए जाने जाते हैं, इस बार आपने फिर से एक डेयरिंग दिखाई है कि यहां पर सब लोग कांटे की फाइट दिखा रहे हैं और आप कह रहे हैं कि भाई नहीं, लैंडस्लाइड विक्ट्री है ये, हाँ दो सौ तक भी जा सकता है, होगा कैसे?
एक्सिस माई इंडिया जो है वो डेयरिंग के लिए तो मुझे नहीं पता, लेकिन अपनी टीम के काम के लिए जरूर जाना जाता है। तो जमीन से जो आंकड़े आते हैं, मैं भी उसमें शामिल हूँ टीम में, मैं भी इंटरव्यू करता हूँ, तो उसको रखने में जैसे हम बोलते हैं ना, आप हम सब एक ही मीडिया फ्रेटर्निटी के हैं, तो जो रिपोर्टिंग में हम कहीं कोई आ, तब्दीली नहीं करते हैं, वो सीधे सीधे जो आया है उसको कर देते हैं।
हम्म।
कई बार वो आंकड़े जैसे आपने बताया बड़े लाउड नजर आते हैं, तो सो एज द केस.
तो ये आपको क्या लगता है, क्या फैक्टर रहे कि भाई इन चार महीनों के अंदर अंदर लोकसभा से लेकर विधानसभा चुनावों में इतनी क्या तब्दीली आ गई कि कट टू कट फाइट नहीं, एज नहीं, लैंडस्लाइड विक्ट्री आप प्रिडिक्ट कर रहे हैं?
उसके तीन चार मुख्य वजह है। एक बड़ी वजह है कि जो लाड़की बहन योजना आई, अगस्त से डिलीवरी भी चालू हो गई, लोगों के महिलाओं के खातों में पंद्रह सौ रुपये पहुंचने लगे। दो करोड़ से ज्यादा राज्य की महिलाओं को लगातार अगस्त से लेके अभी तक पंद्रह सौ रुपये मिल रहे हैं, तो जो सबसे बड़ा फैक्टर तो वो है।
हम्म
उसके बाद बात कर लेते हैं वुमेन। अब डेमोग्राफी की बात करते हैं तो हमारे उसमें चार परसेंट ज्यादा वोट दे रही है, छियालीस वर्सेस पचास, यानी बीजेपी को, एनडीए को जो है छियालीस वर्सेस पचास, पचास परसेंट जो है वुमेन वोट कर रही है और मेल जो है फोर्टी सिक्स परसेंट कर रहा है, तो वो एक बड़ी वजह है।
जी।
उसके बाद जो है एसटी और एससी, एसटी और एससी दस और ग्यारह टोटल राज्य की बात करें तो करीब बीस से बाईस परसेंट का ये जो ब्लॉक बनता है, और उसके साथ विदर्भ में कुनबी भी जुड़ जाते हैं। तो इन्होंने जो सर्वे में ये आया कि जो लोकसभा में 11% पॉइंट्स, पॉइंट्स की बात कर रहा हूं, तो वो शिफ्ट हुआ अगाड़ी से और जुड़ा युति में दलितों का, और करीब 15% आदिवासियों का जुड़ा। ये इसकी तीसरी मुख्य वजह है कि पहले तो लाड़की योजना, उसके बाद है वुमेन फैक्टर, उसके बाद है दलित, और ये अब मराठा की बात करते हैं जो मराठवाड़ा और सब बात हो रही है, तो मराठवाड़ा में भी अकेली मराठा कम्युनिटी में भी भले ही बीजेपी का दो पॉइंट ही बढ़ा है लोकसभा के मुकाबले, लेकिन उसमें कमी आई है माइनस फाइव जो है मराठवाड़ा में एमवीए महा उसके, क्योंकि जब राज्य के चुनाव होते हैं तो जैसे हमको पता है कि बहुत सारे रिबेल हैं, बहुत सारी क्षेत्रीय पार्टियां हैं, बहुत सी इंडिविजुअल पर्सनालिटी है, हर एक जिले के अंदर एक बहुत बड़ी दमखम रखने वाली इंडिविजुअल पर्सनालिटी है, तो उन्होंने माइनस फाइव खोया है वो अदर्स के खाते में।
हम्म
तो ये मराठाओं का बड़ा फर्क इसमें नजर आया, भले जुड़ा वहां कम है लेकिन घटा अगाड़ी से ज्यादा है। और मराठवाड़ा में ही जो आंदोलन था मनोज जरांगे पाटिल का, तो टोटल प्रदेश में मराठवाड़ा, फिर मराठवाड़ा में मराठाओं और मराठाओं में भी उनको जिनको आरक्षण से कुछ लेना देना है, उसका इम्पैक्ट जो है वो जरूर जो है इस कम्युनिटी में अंतर दोनों के बीच में युति और अघाड़ी में पूरे प्रदेश की बात कर रहा हूं, केवल आठ पॉइंट का है, वेयर एज ओवरऑल अंतर जो है ग्यारह परसेंट का हमारे सर्वे में आ रहा है दोनों गठबंधनों के बीच।
जी ठीक है, तो अब यहां पर बात कर लें ठाणे और कोंकण रीजन की, और यहीं पर अगर हम कहें कि शिवसेना असली और नकली शिवसेना कौन सी, यूबीटी के पास शिवसैनिक हैं, काडर हैं, या फिर ये शिवसेना शिंदे जो है वही असली शिवसेना है, बाला साहब के उत्तराधिकारी वही हैं, ये भी क्लियर हो गया है। ठाणे कोंकण रीजन के लिए आपको बता दें कि किस तरह की यहाँ पे सीटें आती हैं, दहानू, विक्रमगढ़, पालघर, बोईसर, नाला सोपारा, वसई, ये तमाम सीटें यहाँ पर हैं और खुद मुंब्रा, कलवा, अलीबाग, गुहार, श्रीवर्धन, ये तमाम हाई प्रोफाइल सीटें हैं, पिंपरी चिंचवाड़, साथ ही कोपरी, पचपखड़ी, ये सीएम की खुद की सीट भी यहां पर है। तो ये तमाम कुंडाल, नितेश राणे, नीलेश राणे, सबकी सीटें यहां पर आती हैं। तो इन तमाम सीटों में आखिर सीधी सीधी फाइट यहां पर देखी जाती है कि शिवसेना शिंदे और शिवसेना के बीच में है यूबीटी की। यहां पर आपने किसको फतेह दिलाई है?
कोंकण थाने में हमारे हिसाब से रीजन की बात कर रहे हैं, थर्टी नाइन टोटल सीट्स हैं, जिसमें से चौबीस सीटें महायुति को मिलती दिख रही है और महाविकास अघाड़ी को तेरह सीट और दो सीटें अन्य।
जी, तो यहां पर आपको हम्म, और अगर वोट परसेंटेज के हिसाब से देखें तो यहां पर वोट परसेंटेज भी शिवसेना शिंदे का ही आप दिखा रहे हैं कि एक अच्छा खासा अंतर है दोनों के अंदर,
चौबीस बाई तेरह, हाँ, बहुत बड़ा अंतर है, पचास वर्सेस थर्टी थ्री।
तो यानी ये क्लियर कट हो गया है कि शिवसेना शिंदे जो है वही असली शिवसेना है।
नहीं, इसको <laughs> इस नतीजे पे पहुंचने के लिए मैं दूसरी डेमोग्राफी की बात करूंगा, क्योंकि ये थाने कोंकण रीजन है, चूंकि एकनाथ शिंदे जी जो खुद ही वहां पर हैं, वहां की लोकसभा जो है थाने और कल्याण जहां उनके बेटे लड़ते हैं, तो उसका कंपैरिजन बराबर नहीं होगा। यदि असली शिवसेना की जो कल्पना की जाती है, जिसको बाला साहब ठाकरे की कहते हैं, वो असली शिवसेना तो मुंबई सिटी की बात करनी चाहिए। मुंबई सिटी, मुंबई सिटी में जो है छत्तीस सीटें हैं मुंबई सिटी में, थर्टी सिक्स सीट्स, जिसमें युति को बाईस और अघाड़ी को चौदह मिलती दिख रही है।
चलिए तो हम्म
बट यहाँ पे भी बीजेपी और आती है, इसमें नहीं पड़ना चाहिए। सबसे अच्छा डेटा पॉइंट ये है कि शिवसेना यूनाइटेड जब थी पिछले उन्नीस के चुनाव में, असेंबली इलेक्शन में, उसको यदि हंड्रेड परसेंट हमने पूछा पिछले बार आपने किसको वोट किया और इस बार किसको करोगे, तो उसका जो आंकड़ा आया, जो शिवसेना ने पिछली बार जिनको वोट किया था, जिन लोगों ने शिवसेना को वोट किया था, उनमें से अंठावन प्रतिशत लोगों ने कहा कि हम शिंदे को वोट कर रहे हैं और यूबीटी शिवसेना को छत्तीस। तो आप इसको इस लिहाज से लीजिए कि शिवसेना का असली नकली तो मैं नहीं कहता, मैं कहता हूं कि अट्ठावन शिंदे, छत्तीस उद्धव यूबीटी।
तो 58 शिंदे और 36 यूबीटी, और अगर यही चीजें अगर ठाणे में तो चलिए ठीक है, जैसा आपने कहा कि सीएम का खुद का गढ़ है, वहां पर उनकी होल्ड सबसे ज्यादा थी, लेकिन यहां पर जिस तरह से मुंबई जहां से शिवसेना है, जहां मातोश्री है, तो तमाम वहां पर भी अगर शिवसेना शिंदे वोट परसेंटेज में और सीटों में भी उद्धव ठाकरे से इतनी आगे रहती है, तो निश्चित तौर पर जनता ने अपना, काडर ने अपना मन और मूड बना लिया है। आप इस बात से इत्तेफाक रखेंगे सचिन? एक बार मैं चाहूंगी स्क्रीन पर हम मुंबई की सीट्स भी दिखा दें।
जी
आपको लगता है कि बांद्रा पूर्व, बांद्रा पश्चिम, धारावी, अनुशक्ति नगर, ये सब कुछ महायुति के खाते में जाएगा?
जी देखिए, मुंबई में जैसे कि उन्होंने कहा कि ठाणे रीजन जो है, अगर हम शिवसेना को आ, समझे कि कौन सी शिवसेना किस पर हावी पड़ेगी, एकनाथ शिंदे की या उद्धव ठाकरे की, तो ठाणे रीजन में निश्चित तौर पर या कोकण रीजन में जो है शिवसेना शिंदे को एडवांटेज वहां पर मिलता नजर आ रहा है। लेकिन अगर हम मुंबई की बात करें तो ये ये ठाणे रीजन का है, तो तो ठाणे रीजन में देखिए एरोली, बेलापुर, ये सब सीटें बीजेपी बहुल सीटें हैं, तो वहां पर कोई दिक्कत नहीं, एडवांटेज बीजेपी को है।
ये ठाणे रीजन का है तो एडवांटेज है बीजेपी यहाँ पे।
आ, ये जिस तरह से ये कल्याण पश्चिम की सीटें सीटें है, अंबरनाथ सीट है, उसके बाद आ, पालघर की सीट है, ये खुद की ये दोनों सीटें जो है, ओला माजीवाड़ा जहां प्रताप सरनाइक लड़ते हैं, पचपकड़ ये तो मुख्यमंत्री की सीट है।
पालघर की सीट है, मुख्यमंत्री की खुद की सीट है, हाँ, पनवेल की सीट
हाँ, तो ये सब सेफ सीटें हैं। पनवेल की बीजेपी की सीट है, ये शिवसेना की सीट है, शिंदे शिव एकनाथ शिंदे शिवसेना की। उरन वाली जो है बीजेपी की सीट है। आ, ये ऐरोली जो है ये गणेश नाइक वहां पर लड़ रहे हैं, दिग्गज नेता है।
गणेश नाइक की सीट है, मुंब्रा कलवा जितेंद्र आव्हाड है शायद,
हाँ, श्रीवर्धन यहाँ पर सुनील तटकरे की बेटी लड़ रही है, आदिति तटकरे, वो भी सेफ सीट मानी जाती है। महाड़ से भरत गोगावले जो कि अपने बयानों से काफी चर्चित रहते हैं, वो है। मावल वाली सीट अजित पवार के लिए आसान कहने की बात चल, चली आ रही है।
उधर नितेश राणे और नीलेश राणे कंकावली और कुडाल में भी।
यहाँ पर बहुत, यहाँ पर दोनों नारायण राणे के बेटे लड़ रहे हैं अगल बगल की सीट में, कनकौली से नितेश राणे लड़ रहे हैं और उनका उनकी उनके लिए जीत काफी जो है मायने रखेगी और आसानी से जीत सकेंगे, इस तरह का एडवांटेज उनको दिखाई दे रहा है। कुडाल से
चलिए, तो ये वो रीजन थे कि जिनमें कहा जाता था कि भाई चाहे मुंबई रीजन हो या फिर ठाणे कोंकण रीजन हो कि शिवसेना बीजेपी का गठबंधन जो है वो स्ट्रांग रहता है। सवाल यहां पे ये था कि शिंदे सेना के साथ कौन जाएगा और यूबीटी के साथ कौन जाएगा, तो वहां पर स्थितियां साफ होती हुई दिख रही हैं। एक्सिस माई इंडिया ने भी क्लियर बताया है, उनके डेटा में जो निकल कर आ रहा है कि सीधे सीधे चाहे वोट परसेंटेज हो या सीट हो, उसमें शिंदे सेना को एडवांटेज है। लेकिन अब उस रीजन की बात कर लेते हैं जिस रीजन ने लोकसभा चुनावों में एक बड़ा उलटफेर किया था। किसान, कपास, सोयाबीन, पानी, रोड्स, तमाम चीजें जो है इस रीजन में समस्या का सबब बनी हुई थी। विदर्भ की हम बात कर रहे हैं और विदर्भ के अंदर यहां पर क्या कुछ कह रहे हैं नतीजे, इन सीट्स को आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। यहां पे वर्धा, काटोल, सावनेर, हिंगाना, बडनेरा, अमरावती, मेहकर, चिरवली, सिंदरखेड़ा, कारंजा, रामटेक, चंद्रपुर, बल्लापुर, तुमसर, भंडारा, वानी, तिरोरा, गोंदिया, अमगांव, ये तमाम, नागपुर, नागपुर दक्षिण, नागपुर पूर्व, यानी कि देवेंद्र फडणवीस की भी सीट है, नागपुर पश्चिम, और अगर मैं गलत नहीं हूं तो नाना पटोले की भी सीट यही है, है ना, कंकोली, है ना, हाँ, काकुली सीट जो है।
जी बिल्कुल, साकोली, साकोली सीट।
तो यहां पर देखिए कि हाई प्रोफाइल लोगों की भी खूब विदर्भ में सीट है। तो यहां पर क्या कुछ एक्सिस माई इंडिया का जो EXIT POLL है कह रहा है। जी प्रदीप जी, विदर्भ।
विदर्भ की बात करें तो बासठ सीटों में से 39 महायुति को और 20 सीटें अघाड़ी को और तीन अदर्स।
Practically two third one third. और जो कि लोकसभा की बात करें तो केवल दो सीटें जो आई थी, दस में से दो सीट आई थी महायुति को, जो कि एक नागपुर की और एक अकोला की, और बाकी सब की सब सीटें जो है अगाड़ी की तरफ गई थी।
Two third one. हम्म। जी, और वहां पर अगर उसको लीड को कन्वर्ट करते तो कांग्रेस प्लस यानी कि जो एमवीए है उसके खाते में अड़तीस जाती हुई दिख रही थी और बीजेपी कहीं लोकसभा लीड के मुताबिक बीस पर दिख रही थी, लेकिन यहां तो उल्टा हो गया।
जी, उल्टा उल्टा हो गया, बिल्कुल उल्टा।
तो क्या हुआ, मतलब किसान सोयाबीन के
दलित दलित आदिवासी नहीं ना, वहां विदर्भ में केवल दलित और आदिवासी, दो के सिवा तीसरा कुछ नहीं, और कुनबी, बस इतने का ही फर्क होता है। वहां किसानों का उतना बड़ा फर्क वहां तब भी नहीं था। बड़ा फर्क वो था जो संविधान वाली बात, दलितों का वहां पर ही आपका गढ़ हेडक्वार्टर है आरएसएस का, तो वहां पर हमेशा दलित और आरएसएस और वो सारी कहानी होती है। अभी भी पूरे प्रदेश की बात करें तो दलित अभी भी महाविकास अघाड़ी को जाता ज्यादा वोट मिलता हुआ दिख रहा है चालीस परसेंट, और उससे कम चौंतीस परसेंट जो है वो महायुति को मिलता हुआ दिख रहा है दलितों का। लेकिन हुआ ये था एक तरफा विदर्भ में, खासकर विदर्भ और मराठवाड़ा में दलितों ने और आदिवासियों ने बड़ी संख्या में वोट किया था महाविकास अघाड़ी की तरफ, जो कि अब पूरा का पूरा वो वोट शेयर जो है वो वापस आता हुआ दिख रहा है। और इसके मायने आप उससे भी लगा सकते हैं कि इस लोकसभा के पहले, चौबीस के लोकसभा के पहले जो उन्नीस और चौदह के जो दो विधानसभा और जो लो, दो लोकसभा हुए, उसमें करीब करीब वही यही स्थिति थी जो आज अभी सर्वे में नजर आ।
जी, लेकिन यहां पर कहा जाता है कि विदर्भ के अंदर एडीएमके आदिवासी दलित मुस्लिम कुनबी, ये एक पूरा का पूरा एक वोट बैंक बना लिया था जिस पर बहुत ज्यादा बुलिश थी, तो ये वोट बैंक खिसक गया है कि पूरी तरह से? चलिए दलित तो आप कह रहे हैं कि अभी भी एमवीए के साथ है।
ये, ये बिल्कुल खिसक गया का मतलब है नहीं, एमबी के साथ भी होने दीजिए।
हम्म।
यदि आज चालीस परसेंट मिलते दिख रहे हैं दलित को, तो पहले दलित के साठ मिल रहे थे, यानी बीजेपी के तीस से घट के दस हो जाते हैं। इसी क्षेत्र में करीब बीस परसेंट दलित है। जब बीस परसेंट का हेर फेर होता है तो चार पॉइंट का फर्क एक पार्टी के फेवर में, जब वो एडवांटेज में कन्वर्ट होता है, नेट नेट रेट एडवांटेज का आठ पॉइंट का फर्क पड़ जाता है। चार यहां से निकले और वहां जुड़े तो आठ पॉइंट का फर्क पड़ता है।
चलिए, तो विदर्भ की बात हमने कर ली, मुंबई रीजन, ठाणे कोंकण रीजन की बात कर ली, उत्तरी maharashtra की बात कर ली, और अब मराठवाड़ा की बात कर लेते हैं। मराठवाड़ा रीजन की बात कर लेते हैं। मराठी आरक्षण यहां पर एक बहुत बड़ा मुद्दा था, यहां पर भी परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन नहीं रहा था। और अगर हम कहें तो अगर सिर्फ एक ही सीट यहां पर लोकसभा में निकाली थी, संभाजी नगर, नगर की, और वो भी शिंदे सेना से, बीजेपी की अपनी नहीं थी।
एक ही सीट औरंगाबाद की, संभाजीनगर की सीट आई थी, संदीपान भुमरे वहां से चुने थे और भी शिंदे शिवसेना से।
तो चलिए यहां पर, यहां पर देखिए किनवट, हंदगांव, भोकर, नांदेड़ उत्तर, नांदेड़ दक्षिण, लोहा, नायगांव, कई बड़े मिनिस्टर्स जो हैं, कैबिनेट मिनिस्टर, वो भी यहां पर उनकी किस्मत दांव पर है। औरंगाबाद सेंट्रल, पश्चिम पूर्व, बीड़, आष्टी, मांजलगांव, औसा, उमरंगा, ये तमाम सीटें यहां पर आ रही हैं। लातूर, यहां देशमुख भाई जो है लातूर ग्रामीण, लातूर सिटी से लड़ते हैं। तो ये तमाम सीटें जो है, और थोड़ा बहुत दबदबा एआईएमएम का भी है उस रीजन में, औरंगाबाद की अगर हम बात करें तो यहां पर क्या कुछ एक्सिस माई इंडिया का पोल कह रहा है प्रदीप जी?
जी।
आ, हमारे हिसाब से मराठवाड़ा की 46 सीटों में से 30, 15 और एक, 30 युति को, 15 अघाड़ी को और एक जो है अदर्स के खाते में।
सचिन, इत्तेफाक रखते हैं आप, ऐसा ही कुछ होगा?
तीस सीटें ये बता रहे तो इसका मतलब है कि जैसे कि उन्होंने कहा कि 2014 और 2019 की बात करें, हालांकि 2014 से 2019 में बीजेपी की सीटें थोड़ी घटी थी, चाहे विदर्भ हो या मराठवाड़ा हो, लेकिन अगर ये सीटें वहां पर मेंटेन रहती है तो आ, कोई इसमें कोई अचरज नहीं होगा कि थम्पिंग मेजोरिटी के साथ जो है महायुति की सरकार आएगी, क्योंकि मराठवाड़ा में इस बार बहुत ही मराठवाड़ा में इस बार प्लानिंग ये हुआ था, इसका इसकी वजह यह है कि, कि वहां पर बीजेपी को लगा कि मराठा फैक्टर उनको अफेक्ट कर सकता है बीजेपी के खिलाफ, क्योंकि जरांगे पाटिल बार बार ये कह रहे थे कि वो बीजेपी को हराएंगे, बीजेपी को हराएंगे, और शिवसेना शिंदे के उनके साथ अच्छे ताल्लुकात थे, उनके चाहे मिनिस्टर हो उनके नेता उनको मिलने भी बार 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 जाते थे, तो इसके कारण बीजेपी ने सबसे ज्यादा सीटें वहां पर एकनाथ शिंदे को लड़ाई।
मराठवाड़ा और विदर्भ यही तो सबसे कंसर्न के रीजन थे।
वहां अगर हम बात करें तो देखिए ये जो पैठन वाली सीट है वहां पर खुद भुमरे के जो बेटे हैं वो वो वहां पर चुनाव लड़ रहे हैं, गंगापुर से बीजेपी लड़ती है, औरंगाबाद जो पूर्व की सीट है वहां बीजेपी के जो अतुल साहब है उनकी किस्मत दांव पर लगी है, लेकिन ये घनसावंगी की जो सीट है यहाँ पर अतुल राजेश टोपे जो है शरद पवार एनसीपी की, उनकी सीट भी खतरे में, क्योंकि वहां पर मराठा वर्सेस ओबीसी इस तरह की बात हो रही है।
हम्म राजेश टोपे लड़ रहे हैं, हाँ हाँ,
तो बीजेपी ने जो समीकरण है वो अच्छे से वहां पर जोड़े हैं कि जहां पर शिंदे को आ, मौका दिया गया है, शिंदे को आगे रखा है जी, तो वहां पर वो बैलेंस किया गया है जी।
कि बीजेपी से नाराजगी थी, फडणवीस से मनोज जरांगे पाटिल की नाराजगी थी, सीधा सीधा वो कहते थे, तो उसको बैलेंस करने के लिए शिंदे को उतारा है।
अब भोकर जी की सीट देखिए, जैसे अशोक चौहान का वहां पर गढ़ है तो उनकी बेटी श्रीजा वहां पर लड़ रही है, तो ये उनके लिए भी नाक की लड़ाई, क्योंकि हाँ तो वो सीट पर जो है वो आ, उनकी बेटी की जितना लगभग तय माना जा रहा है।
हाँ, उनके लिए नाक की लड़ाई है। हाँ,
आ, लोहा जो सीट है वहां पर पत्थरपला चिखलीकर जो हारे थे अभी लोकसभा चुनाव में, वो वहां पर लड़े, उनकी बहन के खिलाफ ही लड़ रहे हैं, वो शेखअप से वहां पर लड़ रही है।
कैबिनेट मिनिस्टर हैं। हाँ, अच्छा,
तो ऐसी कई सारी सीटें देखिए, लातूर वाली सीट है, हालांकि लातूर में देशमुख भाइयों का दबदबा जरूर माना जाता है कि वो आ, आ, अमित देशमुख जो है उनके भाई जो है सीटें निकाल सकती है।
हम्म
परांडा से शिंदे शिवसेना की मंत्री है तानाजी सावंत, वो वहां पर चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म और पंकजा मुंडे के भाई भी, धनंजय मुंडे भी इसी रीजन परली से लड़ रहे हैं,
धनंजय मुंडे परली से लड़ रहे हैं, बीड जिले के परली सीट से लड़ रहे हैं, लेकिन वहां पर पंकजा मुंडे इस बार उनके साथ में है और पंकजा मुंडे को मराठा आरक्षण का का, काफी यहां पर झटका लगा था, इसके कारण वो बेहद कम सीटों से हारी थी, वो कम वोटों से हारी थी वो सीट, लेकिन इस बार भाई बहन एक साथ में है तो इसके कारण ये सीट बीजेपी निकाल लेगी।
हारी थी अपनी सीट, ये सीट एडवांटेज है।
तो ऐसे ऐसी कई सारी सीटें हैं जहां पर बीजेपी शिंदे का कॉम्बिनेशन अच्छा है।
ठीक है, एक एक क्विक रिएक्शन प्रदीप जी, क्या ऐसा हुआ कि बटेंगे कटेंगे तो अलग अलग लोगों ने अपने हिसाब से इंटरप्रेट किया? क्या ओबीसी समाज ने कह दिया कि मराठाओं के आगे हम नहीं बटेंगे, हम एकजुट रहेंगे?
मुझे ऐसा कहीं भी सर्वे में नजर नहीं आता, ना ही इस विषय को कभी पब्लिक बोलती है।
हम्म
सारा का सारा खेल जो है सरकारों के जीतने और हारने का केवल एक चीज पर होता है, वो है डिलीवरी, उसके अलावा कुछ नहीं होता।
हम्म
जनता जब वोट देती है तो ये ध्यान में रखती है कि पांच साल पहले आपने क्या कहा था और इन पांच सालों में क्या आपने काम किया और उनके जीवन में क्या परिवर्तन लेके आए हो।
और आगे आने वाले समय में आप हमारे लिए क्या करने वाले हो, उस पार्टी के फेवर में वो वोट करते हैं। नारे वारे सब कैंपेन और उसके लिए बहुत अच्छे हैं, उसमें मुझे नहीं लगता कि जमीन के ऊपर इसका कोई
तो चार महीने में तो सिर्फ एक ही डिलीवरी बदली है, वो है लाडली बहना योजना का पैसा।
वो भी इतनी सब्सटेंशियल है कि उसने दो करोड़ महिलाओं के खाते में नहीं पहुंचे, तो दो करोड़ महिला का मतलब समझते हैं आप, उसका पांच गुना कर लीजिए तो दस करोड़ तो टोटल वोटर है।
जी।
एक फैमिली में कम से कम पांच लोग तो होते हैं, तो उनको प्रभावित करती है वो।
जी। चलिए, और इसी को गेम चेंजर भी माना जा सकता है। जो कुछ मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान के लिए फेवरेबल हुआ, शायद यही गेम चेंजर यहां पर भी हो सकता है। पश्चिमी maharashtra के इकलौता रीजन अभी रह गया है। पश्चिमी maharashtra की तस्वीर हम यहां पर अपनी स्क्रीन पर दिखाएं। एक क्विक अपडेट यहां पर क्या कुछ दे रहे हैं वहां पर एक्सिस माई इंडिया के हिसाब से इस रीजन में प्रदीप जी।
तो पश्चिम maharashtra की बात करें तो अंठावन सीट है, बड़ा नंबर है अट्ठावन, और इसमें छत्तीस युति को और इक्कीस जो है एमवीए को, अगाड़ी को, और एक सीट किसी अन्य को मिलती।
चलिए, तो एक छोटा सा ये चाचा भतीजे की लड़ाई में मतलब फिफ्टी फिफ्टी या कोई एडवांटेज है, जैसे पिछली बार तो साफ दिख रहा था।
हाँ, चाचा भतीजे की भी लड़ाई का ये भी हमने पूछा, जिन्होंने एनसीपी को वोट किया था यूनाइटेड, तो एनसीपी को जिन्होंने 19 में वोट किया था, इस बार वो 43% अजित पवार एनसीपी को कर रहे हैं और 49% शरद पवार को वोट कर रहे हैं, एनसीपी शरद पवार 43।
चलिए, तो जिन्होंने अजीत पवार को राइट ऑफ कह दिया था कि भाई कमजोर कड़ी है, इस बार वो उतनी कमजोर कड़ी नहीं साबित होने वाले हैं।
नहीं, हाँ ऊपर जरूर है बट बहुत कम मार्जिन से अब ऊपर है शरद पवार।
प्रदीप जी, लेकिन आपने आ, वोट शेयर में तो लगभग छह परसेंट का, छह से सात परसेंट का आपने अंतर दिखाया दोनों के, लेकिन अजीत, हाँ, लेकिन सीट सीट में आप बराबर की लड़ाई दिखा रहे हैं, ऐसा कैसे पॉसिबल हो पाता है कि वोट, हाँ हाँ, अच्छा अच्छा,
नहीं, अब उसमें तो फिर बहुत से, यानी ये तो सिर्फ मैंने एनसीपी का बताया, ये सीट में बराबर की नहीं दिखा रहे हैं, ना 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 ना, सीट है छत्तीस बाई इक्कीस, बहुत बड़ा, साठ चालीस का फर्क है, साठ चालीस का फर्क है, छत्तीस बाई इक्कीस।
छत्तीस बाई इक्कीस, ठीक है ठीक है ठीक है, साठ चालीस का,
अजीत पवार की सीट जा रही है ऐसा वो कह रहे हैं।
हाँ हाँ,
अजीत पवार को
नहीं, ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा मैं नहीं कह रहा
नहीं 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 वो
नहीं, आपके क्या आंकड़े क्या है आपके अजीत बारामती की सीट को लेकर?
ना। बारामती सीट से अजित पवार जीत रहे हैं, ऐसा संभावना है हमारे।
अच्छा।
चलिए प्रदीप जी, आपने एक्सिस माई इंडिया का ये जो पूरा आपने अपना EXIT POLL था वो हमसे शेयर किया, उसकी डिटेल्स बताई, क्या कुछ आधार है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।